शंकर पर जल चड़ाने का जो भाववर्मित किया जाता है कि हम संकर को मंदिर में जाकर जल चड़ाते हैं तो खड़े खड़े चड़ाएं की बेट कर चड़ाएं बहुत ध्यान देना साथ संकर में मंदिर में जाकर हम भगवान संकर को जल चड़ाएं तो खड़े होकर चड़ाएं की बेट कर चड़ाएं अब दो तरह का शिविलिंग है मंदिरों में दो तरह का शिविलिंग का निर्मान होता है ठीक है एक विश्णु शिविलिंग एह एक शक्ती पारवती शुप अफ़ीयला रहता है दो टरह का शुपलिंग मंदिरों में होता है समझे लेना बहुत अच्छी तरह से एक शीविलिंग वह होता है जो जमीन पर डायरेक्ट जलाधारी रहती है शीविलिंग रहता हैसी जलाधारी एक पूरी पर ज़ल लिजा कर चड़ाय निकल गया रस्ते से एक शिवलिंग जो जमीन पर डायरेक्ट शंकर भगवान की जलाधारी और शिवलिंग रखा रहता है वो शक्ती शिवलिंग कहलाता है पारवती का हस्त कमल उस शिवलिंग के सम्मुक में और दूसरा शिवलिंग एक डमरू जैसा होता है अब हम उसको कैसे बढ़ने डमरू शिवलिंग होता है ऐसा उसका स्ट्रेंड होता है नीचे शिवलिंग रखने की जगा होती है फिर ऐसा ह फिर इसके उपर कि शंकरवहां का शिवलींग रखा होता ठीक है इस तरह का यह सई हुटा एक घारेक्ट मींचे रखा हुआ शिवलींग और एक भगवान जो नीचे डमरू जैसे याकरती होती है इस पे जो डमरू जैसा जो भाग बना होता है यह भगवान विश्नु का हस्त कमल है और उपर का जो भाग है वो भगवान ब्रमा का हस्त कमल है इसको विश्नु शिवलिंग कहते हैं कौनसा महाद्य हते हैं हरी सरविश्वर महाद्य हरीaja दमरू जैसा जो शिवरलिंग का निर्माण हुआ है मंदिर में अगर शिवलिंग उंचया है शिवलिंग थोड़ी सी हाइट पर है उँचाई पर है और डमरू जैसा भाग फिर उसके उपर जलाधारी जलाधारी के बाद शिवलिंग निर्मान किया गया है तो वो विश्णु शिवलिंग कराएगा वो हरी वंश शिवलिंग कराएगा वो हरी वंश शिवलिंग कराएगा तो कहीं पर भी आपको विश्णु शिवलिंग नहीं मिलेगा केवल एक नागिश्वर को छोड़कर जम के बोलिये केवल एक नागिश्वर नागेश्वर को छोड़कर बाकी के जितने बारा जोतिलिंग में शिवलिंग के दर्शन करोगे सब शक्ती शिवलिंग मिलेंगे, साब जमीन पर आप जितने भी देखेंगे, काशी का देखेंगे, महांकाल इश्वर देखेंगे तो डारेक्ट जमीन पर जलाधारी बनी है महांकाल बाबा की, डारेक्ट जमीन पर बनी है, कोई हुचा ही नहीं है, डारेक्ट जमीन पर, फिर शिविलिंग, ओमकारिश्वर देख लीजिए, ममलेश्वर देख लीजिए, आप चाहें तो विश्वनात देख लीजिए, डारे जमीन पर डायरेक्ट तो जितने भी शिवलिंग है विश्णो के सारे विश्णों के हस्थ कमल पर अज रखा है तो शास्त्र कहता है आप ठीश्विलींग का जब जब अभिशेक करें भात ध्यान रखना अपनी जंदगी में इस प्रसंग को इस प्रसंग को श्रावन और भी बिजल चडाना तो बैट्ट कर चड़ाना पर जब भी चल चड़े बलेशी विलिंग जासे डिल चली वह ब्हीं क 전에 अभी उंचा हो तो शंग हीह से चड़ा दो पर जल भीड़ कर चड़ाएं बले शिवलिंग उपर पूरा तरह सेहात़ नि पूचर जसे सोम्नाजी सोम्नाजी मंस्वी कितना बड़ा महंकोलेश वर कर स्पा कितना बड़ा तो उसको भेट कर श्नान निकर आषके बहले शिवलिंग कितना भी हूँचाओ पर अगर भूमी तच है शिवलिंग अगर भूमी तच है शक्ती शिवलिंग है तो भले आधा शिवलिंग नहाए आधे पर पानी जाए पर बेट कर ही स्नान कराया जाता है और महराज यदि हरिश्वर शिवलिंग है अर्थात भगवान विश्नु के हस्त कमल पर ब्रमा के हस्त कमल पर यदि शिवलिंग है तो वो शिवलिंग का जब भी विस्तनान कराएंगे अविशेक कराएंगे पूजन कराएंगे तो खड़े होकर ही करना है और खड़े होने कभ बिए भी शंकर भगवान के शिविलिंग का इसनान नहीं कराया जाता दोनों चनुर्ण बरावर रख सागर रखीये और उल्टा बावन शंकर का जलबिशेक करने पर लच्मी जैसे आपने चरण रोते हैं भगवान अशंकर उसी तरह से लच्मी को दोडाते हुए अपने घर में प्रवेश करा लच्मी भागती हुई अगर जो पुष्टी मार्ग से जुड़े होंगे जो भगवान ठाकुर जी की सेवा करते है पुष्टी मार्ग से जुड़े हों श्रीमत वल्लभाचार जी से वल्लब कुलवालकों से जिनका ब्रह्म संबंध हुआ है ऐसे अगर जीव है वैश्नम जीव है तो वो दर्शन करते होंगे ठाकुर जी, यमना जी और महाप्रभु जी का तो केसा दर्शन करेंगे शिनाज जी का दर्शन करेंगे तो दोनों पाउं श्री जी बाबा के मेरे ठाकुर जी के बरावर परहेनाद द्वारवाले श्री जी बाबा के गोरदना जी के दोनों पाउं चर्ण बरावर श्रीमत बलबहाचार जी का दर्शन करेंगे तो दोनों चरण बरावर के फोटों में मिलेंगे पर यमना जी का अगर आप दर्शन करेंगे पट्रानी यमना जी का जब दर्शन करेंगे तो यमना जी का चित्र का दर्शन करेंगे तो यमना हमेशा एक पाउं यमना जी का आगे मिलता है क्यों जो वैश्ण उठाकूर का दर्शन करे श्रीमत वल्लबहाचार जी के अनुसार भगवत चर्चा करे उसके यमना भक्ती निरंतर प्रवेश करती जाए इसलिए भागता हुआ चरण दोड़ता हुआ दोड़ता हुआ तो शंकर भगमान का अगर हरिश्वर शिमलिंग है कहीं शिमलिंग डमरु आकरती पर अगर उंचाई पर है हरिश्वर है तो फिर जल खड़े होकर चरण आगे तीछे वहां देना महाराज्या आगा después महाराज्या महाराज्या वह संदर बात केई है है बहुत ध्यान से सुनियेगा इसक्ति शिवलिंग के ऊपर जो जलाधारी लगती है शक्ती शिवलिंग के उपर जो जलाधारी लगती है वो पांच मिनिट, दस मिनिट, आदा घंटा रखकर चोविस घंटे के लिए हटा सकते हो शक्ती शिवलिंग के उपर जो जलाधारी लगती है वो 15-20 मिनिट रखकर अदर घंटा रखकर भटा सकते हैं पर हरिश्वर शिवलिंग के उपर भगवान विश्णु के हस्त कमल पर जो शिवलिंग का अजिरमान आपको भी बंडन किया अगर वो शिवलिंग है तो उस पर जलाधारी अगर लगी है तो कम से कम पाँच घंटा आ समय शंकर जी की स्थापना करते समय शंकर जी को प्रान परतिश्थित करते समय एक एक चीज का ध्यान करना पड़ता है कि हमें केसा शिवलिंग रखना है कोन सा शिवलिंग रखना है केसे स्थापना करना है किस भाव का होना चाहिए शंकर के मंदिर में शंकर जी विराजे ह hando रहे तो शुमिन की स्वर होना चाहिए पार्वती की in misin कौन सी ओना चाहिए चड़ा नंद कारती केकीदर्ष्टी कहा होना चाहिए यह शंकर जी की प्राणपरतिश्था में देख जाता है यह काट यह गाल मुर्ती ऑलेने बजार में मूरती बना कर वेज और तुम गए हमें संकर जी का परिवार दे दो हमारे मंदिरे छोटा ता में वाँ प्रतिष्ठा करना है तुम बजार में कए और संकर जी का परिवार लेकर आगा संकर जी लिया है कारती के लिया है फारवती जी लिया है गणे जी लिया है और स्थाफना करवादी पंडी जी और बाद में बोली हमको थोड़ी कश्ट हो रहा है हमको थोड़ी तकलीफ हो रही है कहीं यह यह हम जब से लाएं इससे तो नहीं नहीं गल्ती तुम्हारी है तुम तो बस गई और लेकर आगे यहां तक शुमाह पुरान की कथा कहती है कि तुमारे घर की मूर्थी जितनी पुरानी होती है उतना सुक देती है आपको पहले भी कथा में कहा दिया और मूरत पुरानी होगी चले पुरानी है चड़े हुए जल को जब आप फोड़ा सा लेकर आते हो आपको बताया तरह कि खाली लोटा नहीं लाना चाहिए खाली कलश शंकर जी के मंदिर से बापिस नहीं लाना है शंकर बगवान को जल चड़ाया चड़ाने के बाद थोड़ा सा जल हाथ में या कटोरी में या कलश में जहल लिया बले दो बून लाओ पर अपने घर पर ले करा उस दो बून जल का भी इस पर, कलश के अंदर हाथ की तीन उंगलियां लगाकर अगर तिशूल पर टच करकर मात्र आपने उस कलश के अंदर लगा दिया और वो जल भी आपने अपने घर पर छोड़ दिया छीट दिया या उसका आचमन मात्र हो गया तो व्यक्ति का यश्च बढ़ना अपने आप प्रारम हो जाता है उसकी यश्च की प्राप्ति उसको है